यह यह सुदिन हम लोग पढ़ रहे हैं आपका चेप्टर सेकेंड हेराइक जिसमें बच्छो भी आरों दी पेर नमबर पॉटीन लास परिग्राइब देन सड़नली समबडी शॉटेट फ्रम बिहाइंड हर hold on Ruby don't let go Harriet skating towards us at full speed was Will Webster tall and strong जैसे ही then suddenly suddenly का मतलब होता है बच्छो अच्छानल समबडी shouted from behind her Harriet के पीछे से आवाज आ रहे है hold on Ruby Ruby इसको पकड़े रखो don't let go उसे छोड़ना मत Harriet skating towards us at a full speed was a Will Webster जो है वो इनके पीछे से हर्याइट के पीछे से आवाज लगाते हुए दोनों को देखता है कि Ruby जो है वो पानी में है और Harriet इसको सेव करने के बचाने की कोशिश करियर विल विल वेपसर है वो यह कह रहा है कि इसको पकड़े रखो छोड़ना नहीं ताकि Ruby की चान बस सके tall and strong don't panic he shouted don't panic यहां पर विल वेपसर है वो tall भी है और strong भी boy है उसने कहा कि don't panic यानि आप तनाव पैनिक होना बच्चों तनाव गरस्त होना आप तनाव गरस्त मत हो he shouted don't panic तनाव गरस्त नहों और few feet away from Harriet he came to help and sprawled out on the ice थोड़ी ही दूर few feet away from Harriet Harriet से कुछी feet के दूरी पे विल वेपसर है वो आता है और came to help and sprawled out on the ice बरफ के उपर skate करते हुए वो आ गया रहा है move aside Harriet तब विल वेपसर ने Harriet को एक साइड हटाया let me take the branch मुझे वो branch जो है वो उसको hold करने दो उसको पकड़ने दो slowly girl get back दीरे दीरे करके Harriet जो थी वो पीछे हुई pushing Harriet gently to the side he grabbed the branch with the both hands Harriet को एक तरफ अटाते हुए विल वेपसर ने वो जो branch थी वो जो पेड़ के शाखा थी इसको tightly पकड़ लिया दोनों हातों से come on Ruby come out girl he shouted he shouted out to me we will make it come on and Ruby को बहार आने के लिए प्रेरित करते हुए कहा come out Ruby girl Ruby girl लड़की बहार आ जाओ shouted out to me Ruby की तरफ चीखते हुए well we will make it हम यह कड़ सकते है come on I felt powerful jerk powerful jerk का मतलब होता है बच्चों एक तेज पुष्ट लगना एक तेज धक्का लगना I felt powerful jerk so strong that the branch almost slipped out of my hands यहां Ruby को ऐसा लगा कि इतनी जोर का जटका लगा कि जो branch जो थी वो Ruby के हट से तकरीबन slipped होने वाली थी यानि पिसलने वाली थी but I held on the pushed myself up लेकिद Ruby ने भी अपने आपको उपर की तरफ push किया I thrashed my ladden legs kicked and kicked pressing hard against the eyes यहां पे Ruby ने अपने पैरों को kicked करना यानि अपने पैरों से जोर का धका मारना बर्ब की तरफ यानि नीचे की तरफ उससे जोर का धका मारा और अपने आपको उपर की तरफ push किया pressing heart against the ice and slowly और दीरे-दीरे I felt myself hold forward out of the deep और कहीं न कहीं रूबी को ये लगा के दीरे-दीरे करके वो गहराई से गहरी बर्फ से गहरे पानी से वो उपर आ रहे थी डार्क वाटर गहरा पानी My chest thumped over the ice और यहां पर रूबी की जो chest है वो किसके उपर आके लगती है बर्फ के उपर My chin knocked against it और रूबी की जो chin है वो भी बर्फ के उपर आके लगती है My legs trail behind me और रूबी के जो पैर है वो भी उसके पीछे-पीछे बाहर आ जाते है Numbed and useless from the cold और बच्चों क्या होता है जब cold में हमारा शरीक या हमारे शरीक का कोई part रहता है तो वो क्या हो जाता है freeze हो जाता है एक तरीके से है ना वो सुन हो जाता है तो यहाँ पर रूबी के जो पैर थे वो numb हो चुके थे यानि सुन हो चुके थे and useless from the cold When I was able to lift my head I looked into a pale face of my sister जैसे ही रूबी उपर बर्व की सत्य आ गई बच्चों आपको यहाँ पर भी दिख रहा है कि रूबी पानी के अंदर है हर्याट इसको बाहर से बचा रहे है तो यहाँ पर रूबी इस आइस के उपर आ जाती है और यहाँ अंदर वो किड़ चुकी होती है तो यहाँ से बच्च के वो उपर आती है जैसे ही रूबी बच्च के बाहर आई उसने अपनी जो सिस्सर हैरिट है उसका दोमिल चहरा पेल फेस जो था वो देखा टिर स्ट्रीम डाउन हर चीग्स एज शी विस्परड और हैरिट जो थी उसके गालों पे से बच्चों आशु बहरे थे और वो फुस फुसा रहे थी वी मेड इट हमने ये कर दिखाया वी मेड इट हमने कर दिखाया शी हैड मेड इट और उसने ये आखिर कर लिया माई लिटल सिस्सर हैरिट और रूबी को कही ना कहीं प्राउट फील हो रहा है अपनी सिस्टर पर वो कहरिए है my little sister Harriet इसी के साथ बच्चों हमने आपका chapter 2nd heroic date जो थी जो की Harriet ने अपने प्रयास से अपनी drowning sister Ruby जो थी उसकी life को बचाया हला की जो Harriet जो थी बच्चों इतनी active नहीं थी फिजिकली भी थोड़ी डम थी लेकिन उसने प्रयास करके और determination के साथ अपने sister की life जो थी उसको भी बचा लिया thank you very much